आज हम बनाने वाले हैं सबकी फेवरेट बहुत ही टेस्टी साउथ इंडियन नारियल चटनी, जिसे हम इडली, डोसा और बहुत सी रेसिपीज़ के साथ खाना पसंद करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए, ये मैंने ताज़ा नारियल लिया है, आधा नारियल है ये, इसकी मैं चटनी बनाऊंगी। ये जो नारियल है ना, मैं इसका छिलका नहीं हटाऊंगी, ऐसे ही चटनी बनाऊंगी। आप चाहें तो ऐसे ही बनाएं या फिर छिलका हटाकर भी आप चटनी बना सकते हैं। तो ये जो नारियल है इसे आपको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है, ताकि से जब हम इसे ग्राइंड करें तो कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरह ये देखिए मैंने नारियल को कट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, हमें लेना है एक मिक्सी का जार और इसे हमें ग्राइंड करना है। अब ये जो कटा हुआ नारियल है इसे आप मिक्सी के जार के अंदर डाल दें और ध्यान रखें कि अभी आपको पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, बस आपको जार का ढक्कन बंद कर देना है और इसे ग्राइंड कर लेना है। एकदम परफेक्ट चटनी बनके तैयार होगी। कुछ लोगों की शिकायत होती है कि जब वो चटनी बनाते हैं तो पानी अलग हो जाता है, नारियल अलग-अलग हो जाता है। तो अगर आप मेरे बताए अनुसार चटनी बनाएंगे तो चटनी एकदम परफेक्ट बनेगी, स्मूथ सिल्की बनेगी, पानी अलग और नारियल अलग नहीं होगा। अब देखिए हमने नारियल को पीस कर तैयार कर लिया है, बहुत ही अच्छे से इसे पीस लिया है। देखिए बिना पानी डाले। तो अब आपको जो और इंग्रेडिएंट है वो इसमें ऐड करने हैं। तो यहाँ पर देखिए चटनी को बहुत ही सिल्की स्मूथ बनाने के लिए, बहुत ही अच्छा टेक्सचर देने के लिए आपको इसमें डालने हैं थोड़े से काजू। तो ये मैंने आठ दस काजू डाल दिए हैं इसमें। इससे जो चटनी होती है बहुत ही टेस्टी तो बनती है, साथ ही साथ बहुत ही सिल्की स्मूथ और बहुत ही अच्छी बनती है। अब ये मैंने लिए हैं थोड़े से चने, भुने हुए चने हैं, ये हम इसमें डाल देंगे। इससे चटनी में अच्छा गाढ़ापन आएगा और पानी अलग नारियल अलग ऐसा नहीं होगा, बहुत ही बढ़िया चटनी बनेगी। अब आप इसमें डाल दें हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार एक या दो इसमें डाल सकते हैं। मैंने एक हरी मिर्च डाल दी है। आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और ये डाल दिया है दो इंच का अदरक। अदरक को रफली कट करके डाला है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और चटनी को पीस कर हम तैयार कर लेंगे। तो पीस लेते हैं इसे। ज़रूरत के अनुसार बीच-बीच में हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। तो ये देखिए मैंने चटनी को पीस कर तैयार कर लिया, बहुत ही स्मूथ बनी है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया गाढ़ी गाढ़ी चटनी बनी है और ऐसा नहीं है कि पानी अलग हो रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बहुत ही परफेक्ट बनी है ये। तो अब चटनी को एक बर्तन में निकाल लेना है और इसे हम अब तड़का लगाकर पूरी तरीके से तैयार करेंगे। तो इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर चटनी को मैंने निकाल लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक। चटनी में अच्छे खट्टे फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच भर के नींबू का रस। इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे।
अगर आप इसमें नींबू का रस नहीं डालना चाहते तो जब आप नारियल को पीस कर तैयार कर रहे थे तो उसी समय आप थोड़ी सी इमली इसमें ऐड कर दें, उससे भी इसमें अच्छा खट्टापन आ जाएगा। लेकिन उससे हल्का सा कलर चेंज हो जाता है, इसलिए मैंने नींबू का रस ऐड किया है। अब इस चटनी को सुपर टेस्टी बनाने के लिए आपको इसमें लगाना है तड़का। तो गैस पर एक तड़का पैन रखें और इसमें ऑयल डालें। तो मैं इसमें वन टेबल स्पून ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेते हैं और जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें डाल दें आधा चम्मच राई। गैस का फ्लेम आपको लो रखना है, लो फ्लेम पर ही तड़का को तैयार करें। आधा चम्मच इसमें जा रही है चना दाल, आधा चम्मच इसमें जा रही है उड़द दाल, एक चौथाई चम्मच डालेंगे मेथी दाना और सूखी दो लाल मिर्च ली थी जिन्हें तोड़कर डाला है और आठ दस कड़ी पत्ते इसमें डाल दिए हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से भून लेना है। इस तरह चलाते हुए इन्हें भून लें। ये जो दाल वगैरह है इनका कलर डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें इस तरीके से भून लेंगे। और ये देखिए तड़का से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब ये सारी चीज़ें भुन के तैयार हो गई हैं, तड़का तैयार है। तो बस अब आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और इस तड़का को अब हमें चटनी में ऐड करना है। देखिए जो दाल है उनका कलर बहुत ही बढ़िया आ चुका है। तो बस हम इसे चटनी में डाल देते हैं। तो ये देखिए तड़का हमारी नारियल की चटनी के अंदर और बस इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और सुपर टेस्टी डिलीशियस नारियल की चटनी बनके हो चुकी है तैयार। अब इस चटनी को आप स्टोर करके फ्रिज में आराम से पंद्रह दिन तक रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। तो आप भी अपने घर इसी तरह बहुत ही टेस्टी ये साउथ इंडियन नारियल चटनी ज़रूर बनाएं। Recipe पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो।